Hello Friends, इस video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि meesho me address kaise add करें, मतलब meesho में न्यू एड्रेस कैसे ऐड किया जाता है। तो meesho me address add करने के लिए सबसे पहले आपने मीशो ऐप को ओपन कर लेना। मीशो ऐप ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो देखिए, meesho me address को ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे किसी भी एक सामान को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे एक शूज़ को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको बाय now का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आपने बाय now वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना। फिर यहाँ पे आपको देखिए लिखा हुआ सेलेक्ट साइज, आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे साइज को सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। साइज सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे की तरफ बाय now वाले ऑप्शन पे फिर से आपको क्लिक कर लेना है। फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है सेलेक्ट डिलीवरी एड्रेस। सिंपली आपने क्या करना है, सेलेक्ट डिलीवरी एड्रेस वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपका अगर जो भी आपका पुराना एड्रेस यहाँ पे ऐड रहेगा, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ पे उस पुराने वाले एड्रेस को चेंजिंग करना है, मतलब चेंज करना है, यहाँ पे आपको एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको उस पुराने वाले एड्रेस को भी चेंज कर सकते हैं यहाँ से बहुत ही आसानी तरीका से। तो फिलहाल मुझे क्या करना है, ऐड न्यू एड्रेस पे क्लिक करके अभी मुझे एक न्यू एड्रेस को ऐड करना है। उसके लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे प्लस ऐड न्यू एड्रेस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। फिर आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा और यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स के ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट में लिखा हुआ हाउस नंबर, बिल्डिंग नेम। अगर आप गांव से हो तो यहाँ पे अपना गांव का नाम लिख लेना, अगर आप शहर से हो तो यहाँ पे अपना शहर का नाम लिख लेना। और जस्ट नीचे में लिखा हुआ रोड नेम, एरिया, कॉलोनी, आपकी तरफ का जो भी एरिया होगा आपको यहाँ पे लिख लेना। मतलब आप जो भी रोड से होकर अपने गांव आते हो या फिर आप शहर आते हो तो उस रोड नेम को आपको यहाँ पे लिख लेना, ठीक है। फिर उसके नीचे में लिखा हुआ पिन कोड, जो भी आपका पिन कोड होगा ये सबसे इम्पोर्टेंट है, तो यहाँ पे आपको अपना पिन कोड को लिख लेना है, ठीक है। फिर यहाँ पे जो आपका आता है सिटी, जो भी आपका सिटी होगा आपको यहाँ पे लिख लेना। उसके जस्ट बगल में यहाँ पे स्टेट है, जो भी आपका स्टेट होगा इस पर क्लिक कर लेना। और यहाँ से देखिए मैं क्लिक कर लेता हूँ इस पर और यहाँ से आपको अपने स्टेट को सेलेक्ट कर लेना। फिर यहाँ पे जो लिखा हुआ उसके नीचे में फेमस प्लेस, जो आपका आपके तरफ का जो भी फेमस प्लेस होगा, शॉप या फिर स्कूल या फिर आप हॉस्पिटल, जो भी आपका वहाँ पे फेमस होगा आपको यहाँ पे लिख लेना, ठीक है। फिर आपका यहाँ पे देखिए नीचे की तरफ आना है और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ नेम, आपका जो भी नेम होगा आपको अपना नेम को लिख लेना। जो भी आप अपना नेम लिखना चाहते हैं आपको यहाँ पे अपना नेम को लिख लेना, ठीक है।
फिर उसके बगल में कॉन्टैक्ट नंबर लिखा हुआ है, ये जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी कॉन्टैक्ट नंबर से आपको जो कॉन्टैक्ट किया जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर को लिख लेना है। तो मैं यहाँ पे सारी डिटेल्स को डाल लेता हूँ, आपने भी यहाँ पे सारी डिटेल्स को डाल लेना। फिर आपको यहाँ पे सेव एड्रेस एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आपको सेव एड्रेस एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो सेव एड्रेस एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए अपडेटिंग एड्रेस जो आपका हो जाएगा और यहाँ पे जो भी आपका एड्रेस आपने ऐड किया है आपको यहाँ पे देखिए यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आपका जो भी एड्रेस होगा, डिलीवरी एड्रेस लिखा हुआ उसके जस्ट नीचे में जो अभी आपने ऐड किया है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। फिर आप यहाँ से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे कंटिन्यू करके अपने प्रोडक्ट को यहाँ से उसी एड्रेस पे जो आप मंगवा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो वीडियो को एक लाइक कर दें, एक प्यारा सा कमेंट कर दें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें, क्योंकि आने वाली इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले आप तक आएगी और आप कुछ नया सीख सकते हैं। तो अपना ख्याल रखना, चलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।